नमस्कार दोस्तों, मॉर्निंग पॉडकास्ट में मैं सुदीप शाह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। मार्केट्स की बात करें उससे पहले मैं आपको और आपके परिवारजनों को दिवाली और नए साल की हार्दिक शुभकामनाएँ देना चाहता हूँ। दोस्तों, मार्केट्स की बात करें तो प्राइस एक्शन के हिसाब से हमने देखा है पिछले कुछ दिनों में चार पाँच सेशंस में मार्केट्स एक रेंज में ट्रेड कर रहा था। निफ्टी की बात करें तो निफ्टी तकरीबन 19,350 से लेके 19,500, 19,530 के आसपास ट्रेड कर रहा था और बैंक निफ्टी 43,600 से लेके 44,100 के बीच में एक बहुत ही टाइट रेंज में ट्रेड कर रहे थे। पर दोस्तों, जो मंगलवार शाम को यूएस में जो सीपीआई इन्फ्लेशन नंबर्स आए जो अनुमान से कम आए और इसी की वजह से हमने देखा कि डॉलर इंडेक्स में तकरीबन डेढ़ परसेंट तक का कट आया और डॉलर इंडेक्स अब 103.7 के स्तर के आसपास आ चुका है, जो कि सितंबर 2023 के बाद का सबसे निचला स्तर है। और दोस्तों, इसी के साथ साथ यूएस के जो 10 साल के बॉन्ड यील्ड्स है, यहाँ पे भी हमने एक बहुत अच्छा करेक्शन देखा है। तकरीबन दो हफ्ते पहले जब पाँच परसेंट तक चला गया था तब वर्ल्ड मार्केट्स के लिए बहुत बड़ा नेगेटिव था, बट ये जो धीरे धीरे जो फेड के मीटिंग के बाद स्टेटमेंट आए थे उसके बाद ये जो इन्फ्लेशन के नंबर्स में हमने कूल ऑफ देखा है, इसके कारण ग्रेजुअली हमने देखा है कि ये यूएस के जो बॉन्ड यील्ड्स है ये 4.4, 4.42% के आसपास आ चुके हैं, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है। और मुझे लग रहा है दोस्त, मार्केट्स यहाँ पे एक चीज़ फैक्टर कर रहा है कि फेड ने जो कहा था कि हम रेट कट्स थोड़े देरी से करेंगे, उसके जगह पे मार्केट्स को ये लग रहा है कि थोड़ा जो फेड का अनुमान था उससे जल्दी रेट कट्स आएंगे और ये बहुत बड़ा पॉजिटिव ट्रिगर साबित हो रहा है ग्लोबल मार्केट्स के हिसाब से। और ब्रेंट क्रूड ऑयल प्राइसेस की तरफ भी देखें तो ये भी यहाँ पे 81, 82 डॉलर्स के आसपास स्टेबल हो चुका है। और ये सारे पॉजिटिव फैक्टर्स की वजह से हमने देखा है कि एस एन पी 500 में एक जो रेजिस्टेंस जोन था 4400 के आसपास का, जो कि अक्टूबर के स्विंग हाइज है, अब इंडेक्स इसके ऊपर सस्टेन होके क्लोज होने में कामयाब हो गया और आने वाले कुछ दिनों में हमें लग रहा है कि ये इंडेक्स अब 4600 के आसपास भी जा सकता है। और यहाँ पे जो ग्लोबल मार्केट्स में पॉजिटिविटी है उसके उसी के वजह से हमें लग रहा है कि इंडियन मार्केट्स में भी एक बहुत ही रब ऑफ इफेक्ट पॉजिटिव रहेगा इसका। और यहाँ पे भी एक टेक्सचर जो अब जो सेलिंग प्रेशर का रहा था या एक रेंज बाउंड मार्केट का रहा था, अब मुझे लग रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में हम एक ट्रेंडिंग मूव देख पाएंगे इंडेक्स के हिसाब से। दोस्तों, निफ्टी लेवल्स की यदि बात करें तो पिछले पाँच सेशंस में हमने देखा था कि निफ्टी उन्नीस तीन सौ तीस से लेकर उन्नीस पाँच सौ के बीच में एक रेंज में ट्रेड कर रही थी। हर बार जब जब अपने 20 दिन के जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का जो जोन है 19330, 19350, जब जब वहाँ पे आता था तब तब वहाँ से निफ्टी में एक अच्छा बाउंस बैक देखा जाता था। पर 19530, 19550 जोन जो कि 50% रिट्रेसमेंट था पूरे डाउन मूव का 20,222 से लेकर 18,837 तक का, ये उसको क्रॉस नहीं कर पा रहा था। पर आज जो ग्लोबल मार्केट्स के पॉजिटिव सेंटीमेंट की वजह से हम देख रहे हैं कि गिफ्ट निफ्टी में 250 पॉइंट का गैप अप है, तो ये इसी के ऊपर ओपन होगा, जो रेजिस्टेंस जोन है 19550 के आसपास का, ये उसके ऊपर ही ओपन होगा और तकरीबन 19680, 19700 तक की ओपनिंग हो सकती है। तो मुझे लग रहा है ये गैप अप ओपनिंग के बाद ये जो 19550 का जो पहले अब जो रेजिस्टेंस था वो अब सपोर्ट बन जाएगा और जब तक ये सपोर्ट होल्ड करेगा तब तक यहाँ पे मार्केट का टेक्सचर पॉजिटिव रहेगा और एक रैली हम 19830 से लेकर 19850 तक की एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले कुछ सेशंस में। डेरिवेटिव डेटा की बात करें दोस्तों तो सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग उन्नीस चार सौ और उन्नीस तीन सौ के स्ट्राइक प्राइसेस में हुआ था और कॉल राइटिंग उन्नीस पाँच सौ और उन्नीस छः सौ के स्ट्राइक प्राइसेस पे हुआ है। तो मार्केट्स जब अब ओपन होंगे उन्नीस छः सौ पचास के ऊपर तो ये मैक्सिमम कॉल राइटिंग जोन के ऊपर ओपन होंगे और यदि निफ्टी सस्टेन करता है उन्नीस छः सौ पचास, उन्नीस छः सौ अस्सी के ऊपर आधा पौना घंटा, तो एक sharp short short covering move भी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं आने वाले कुछ सेशंस में यहाँ से। दोस्तों ये गैप अप ओपनिंग के बाद यदि बैंक निफ्टी 44,100 के ऊपर सस्टेन करता है तो मुझे लगता है कि एक बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन बन जाएगा 44,000, 44,100 का। और जब तक ये लेवल होल्ड करता है तब तक हम बैंक निफ्टी में 44,600, 44,750 के लेवल्स की उम्मीद कर सकते हैं। और इमीडिएट सपोर्ट यही रहेगा 43,950 से लेकर 44,100 का जो जोन था, जो पिछले कुछ दिनों में क्रॉस नहीं हो पा रहा था, जो एक रेजिस्टेंस बन चुका था, वो अब एक महत्वपूर्ण सपोर्ट बन जाएगा। ओपन इंटरेस्ट की बात करें ऑप्शन चेन की तो बैंक निफ्टी में बहुत अच्छा राइटिंग हो रहा था 43,800, 43,700 और 43,600 के पुट्स में, और सामने 44,500 के कॉल्स में काफ़ी राइटिंग हो रहा था। तो मुझे लग रहा है एक ओवरऑल रेंज अब बन जाएगा बैंक निफ्टी के लिए 43,900 से लेके 44,700 के आसपास का। स्टॉक्स और सेक्टर्स कहाँ पे अच्छा मोमेंटम देख देख सकते हैं हम। पीएसयू बैंक इंडेक्स फिर से एक बार ब्रेकआउट दे रहा है और यहाँ पे Canara bank, Indian bank, bank of India, union bank, PNB, ये सब में बहुत अच्छी चाल और बहुत अच्छा मोमेंटम हम देख रहे हैं डेली, वीकली, मंथली चार्ट्स के स्ट्रक्चर पर, और ओपन इंटरेस्ट में भी काफ़ी अच्छा इजाफा हो रहा है। तो मुझे लग रहा है ये सेक्टर हमारे ध्यान में होना चाहिए। इसी के साथ साथ डॉलर इंडेक्स में जो वीकनेस है, इसी की वजह से मेटल स्पेस में एक अच्छा मोमेंटम मुझे लग रहा है बन सकता है। Hindalco, J S L, Hind copper, Jindal steel, Tata steel, ये सब में एक अच्छा मोमेंटम बन सकता है और ये हमारे रेडार पे होने चाहिए। इसी के अलावा अगर दूसरी दूस, ब्रॉडर मार्केट्स की बात करें तो coal India, Eicher Motors, IndusInd bank, Federal bank, L and T finance, B E L, B H E L, Tata power, P F C, Sun T V, Trent, ये सब में एक अच्छा मोमेंटम बना हुआ है और मुझे लग रहा है कि यहाँ पे मोमेंटम थोड़ा कैरी फॉरवर्ड रहेगा आने वाले कुछ सेशंस में भी। F I I D I I data की बात करें तो एफ I I's ने सोमवार के सेशन में हमने देखा था कि कैश सेगमेंट में तकरीबन 1200-1240 करोड़ तक का सेलिंग किया था और डी I I's ने 800 करोड़ तक का बाइंग किया था।
इनके लॉन्ग शॉर्ट रेशियो की यदि बात करें तो अभी भी ये 19 परसेंट के आसपास वीक है, पर दोस्तों आज यदि मार्केट्स पॉजिटिव ओपन हो रहे हैं, ढाई सौ पॉइंट गैप अप और सस्टेन कर जाते हैं यहाँ पे पूरे दिन तक, तो मुझे लग रहा है ये नंबर में हमें बहुत जल्द एक इम्प्रूवमेंट देखने मिलेगा। और एक बार 25 परसेंट के ऊपर ये रेशियो निकल जाए तो 25 से 35 परसेंट बहुत जल्दी हो जाएगा। तो एक फास्टर शॉर्ट कवरिंग मूव हम निफ्टी में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों समराइज करते हैं हमने आज क्या बात की। निफ्टी में पॉजिटिव ओपनिंग के बाद हमें लग रहा है कि उन्नीस पाँच सौ पचास से लेकर उन्नीस पाँच सौ सत्तर का एक महत्वपूर्ण सपोर्ट जोन बनेगा और रेजिस्टेंस जोन रहेगा उन्नीस सात सौ पचास से लेकर उन्नीस आठ सौ के आसपास का। बैंक निफ्टी में महत्वपूर्ण सपोर्ट रहेगा फोर्टी थ्री नाइन हंड्रेड से लेकर फोर्टी फोर टू हंड्रेड के बीच में और रेजिस्टेंस जोन रहेगा फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड से लेकर फोर्टी फोर एट हंड्रेड के बीच में। तो चलिए दोस्तों आज के पॉडकास्ट में बस इतना ही। आप सभी का शुक्रिया ये पॉडकास्ट को नियमित सुनने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए। उम्मीद है आप सभी को इससे अपने ट्रेडिंग डिसीजंस में काफ़ी फ़ायदा होता होगा। Thank you all.
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.